हाई एप्रिवान मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ अड़ा 24-7 Regulatory Bodies पर आज के सेशन में एक बड़ा important topic हम समझने वाले हैं आप मेरे पीछे देखे सकते हैं ये एक बहुत बड़ा जो stock market crash हुआ है इसके बारे में हम समझेंगे majorly आज के session का जो point of view है वो ये है कि इसका reason क्या है actually ये हुआ क्या सारी चीज़े हुई है ये तो शायद हम सुनी रहे होंगे ये भी मैं दुबारा repeat करूंगे बट क्या हुआ है वो हम समझेंगे आपके exam point of view से अगर किसी भी banking exam के लिए अगर topic है आपके prelims, mains और interview तीनों में ही इस तरीके के topics आप से पूछा जा सकते हैं शुरू करते हैं फटा फट शुरू करने से पहले अगर आप चानल पर नए है तो एक बड़ सब्सक्राइब जरूर कर दीज़ेगा और अड़र 24-7 का app भी डाउनलोड कर लीज़े क्योंकि वहा सबी की जो चीफ हैं और उद्यकोटक यहां पर आप देख सकते हैं उन्होंने एक चीज लिखी थी कि स्टॉक मार्केट में यहां पर आप देख सकते हो फ्रॉथ, जाग जो होता है आपने अकसर देखा होगा किसी भी जो भी पीने की चीज़े होती है उसके उपर एक जो ज भाग आ जाता है, फ्रॉथ आ जाता है, उसको जो है यहाँ पर सिगनिफाई करते हुए, इन्होंने बोला है कि स्टॉक मार्केट में एक फ्रॉथ देखने को मिला है, यानि जो चीजें हमें एक बबल की तरह जो है, एक सिचुएशन क्रियेट हो रही है, जो कभी भी फट सकत है, यानि जो रियालिटी है, वो हमें नहीं दिखाई दे रही है, एक्चल सबस्टांस जो है वो नहीं है, बस उपर से जो है, फ्रॉथ दिखाई दे रहा है, और एक्जाक्ली इसी के बाद काफी जादा जो है चीजें हुए है हमारे स्टॉक मार्केट में समझते हैं, एक इसको यहां पर cover किया है exactly इन्होंने क्या बोला है वो में एक बर read करके जरूर बताना चाहूंगी यहां पर she has mentioned सेभी चीफ की यहां पर हम बात कर रहे है additional disclosure regarding risk factors is necessary for the investors to understand difference between SME segment and main board यहां पर जो है इन्होंने बहुत सारे price manipulation की भी बात करी गई है की काफी तरीके के अलग-अलग तरीके से price manipulate हो रहे है ठीक है IPOs भी जो है यहां पर IPOs की भी बात करी गई है बहुत सारे stocks over valued है यानि जिनकी उनकी जिनकी सच में उनकी जो value है उसे over valued जो है यहां पर prices है वो भी मैं आपको बताऊंगी की कैसे किसी भी stock का या फिर किसी भी हम जो है एक over valued वो है या नहीं यह कैसे पता कर सकते हैं उसका भी एक formula होता है जो मैं आपको यहां पर बताने वाली हूँ आगे चलते हैं आप यहां पर देख सकते हैं की over 80% stocks BSE small cap index यह small और medium large cap indexes क्या होते हैं यह भी next slide में हम समझेंगे उन्होंने recently record किया है negative return since February 19 यानि 2019 से अगर अब तक मैं compare करूँ तो बहुत ही जादा अभी तक के maximum negative results हमें देखने को मिले हैं while in the same period nifty had gained anyways तो यहां पर जो है यह आपको ध्यान रखना है 80% भी एक बहुत बड़ा number है यहां पर बहुत बार आप पूरे ही मुद्दे में small cap और mid cap stocks के बारे में सुनेंगे so small cap या फिर आप cap यहां पर capitalization है या फिर किसी भी चीज को जब हम किसी भी चीज का valuation जब निकालते हैं तो उसका market capitalization की वो कितना net worth या फिर कितना worth जो है वो hold करता है कि जी आपकी company का क्या worth है अगर आप असान भाषा में समझना चाहें उसी को हम market capitalization कहते हैं कि आपके पास कितने shares हैं उस total share को हम एक share के price से multiply करते हैं और तब जो number आता है let's say for example अगर आपके पास total share 100 है और एक share की कीमत पांच रुपे है तो 500 जो आपका जो number यहाँ पर आएगा वो आपकी market capitalization होती है वो आपकी total जो है worth आप बोल सकते हैं गसान भाषा में समझने के लिए तो small cap वाले वो वाले stocks होते हैं जिनका market capitalization होता है 5000 करोड तक का यानि कोई भी stock आप कोई भी company बोल सकते हैं कोई भी stock जो है अगर उसकी market capitalization 5000 करोड है तो उसको हम small cap में include करते हैं whereas mid cap की जब मैं बात करती हूँ उनकी market capitalization 5000 करोड से 20 000 करोड की होती है यहाँ से समझ नहीं आया तो मैं आपको example का नाम देकर बताती हूँ जिससे आपको better clarity होगे यहाँ पर मैंने कुछ list लगाई है mid cap stocks की और small cap stocks की आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं आपको अलग-अलग जैसे बहुत famous इसमें से मैं जो है यहाँ पर आपको बताना चाहूँ तो एक बाटा है यहाँ पर mid cap stock में जो आता है ठीक है उसके अलावा I'm sure आपने किसका नाम सुना होगा आपने जो है बाटा यहाँ पर सुना होगा ठीक है और अगर मैं यहाँ पर small cap stocks की बात करती हूँ वरपूल है यहाँ पर आपने सुना होगा तो अलग-अलग जो है यहाँ पर आप एक example यहाँ पर आपको यह याद रखने की बेशक जरुवत नहीं है आप सिर्फ समझने के लिए इसको याद रख सकते हैं next question और जो सबसे important बात यहाँ पर आती है कि किसी भी stock को अब bubble क्या होता है bubble यह होता है कि किसी भी stock को हम over value दिखा रहे है यानि जो उसका actual price है उससे बहुत गुना जादा हम उसको दिखा रहे हैं और जब वो फटेगा bubble जो की फटता है तो हमारा stock market crash होगा यही उसका मतलब होता है तो यह जो over value करी जाती है चीजे इसका हमें पता कैसे चलता है कि कोई भी stock over value है या नहीं यानि अगर आप investor है और आपको invest करना है किसी भी stock में आपको पता होना चाहिए कि किस stock में आपको invest करना है क्या जिसमें आप invest करने वाले हैं वो over valued है या नहीं पर यह पता कैसे आप लगाएंगे उसके लिए एक formula होता है, तो बहुत सारे economist हैं, बहुत सारे analyst हैं, जो हमेशा ये बोलते हैं, कि हमें क्या check करना चाहिए, price to book ratio या फिर price to book value होती है, एक वो check करना चाहिए, जसे हमें पता चल जाता है, if any stock is overvalued or not, price to book, price का मतलब, price मतलब जो भी उसका market price होता है, उस stock का उसको price कहते हैं, और book value होती है, उसकी जो actual worth होती है, जो actual value होती है, उसको book value कहते हैं, जब इन दोनों को हम divide करते हैं, price को और book value को, let's say for example, उस stock का, उसका जो price है, वो 200 रुपय है, और उसकी book value 100 रुपय है, माल लिजे, divide करके जो ये number आएगा, वो 2 आएगा, ठीक है, और formula के हिसा आप से, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, what is a good ratio depends on a particular business and the industry, however, यह जो ratio है, of one or below is usually considered to be a good investment, अगर यह ratio एक आता है, या उससे नीचे आता है, तो ही हम इसको एक good investment, जो है, consider कर सकते हैं, अगर एक से बड़ा ये number आता है, तो आप समझ जा जिसकी वज़ा से ये crash सामने आया है, the value has reached up to 3.36, तो आप देख सकते हैं, कितना overvaluation हो चुका है चीजों का, right, so I guess आपको ये समझ आ गया होगा, कि आपको कैसे find out करना होता है, उसका price divided by उसका book value, वो ratio हमें निकालना होता है, और अगर एक या उससे कम आया है, तो it is considered to be a good investment otherwise वो overvalued है, वो आपको आगे जाके crash, वो आपको benefit नहीं देगा, आगे जाके crash होने के chances उसके जादा होते हैं, and यहाँ पर आप देख सकते हैं, the ratio of BSE small cap index which is 3.36, indicates कि वो काफी जादा overvalued था, small cap में अकसर लोग जो है, इन्वेस्ट करते भी इसलिए हैं, क्योंकि एक वो होत है, ठीक है, तो risk भी यहाँ पर होता है, बट लोग यहाँ पर invest भी जादा इसलिए करते हैं, क्योंकि जल्दी profit यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है, यह जो ratio है, is a measure of the company का market valuation कितना है, relative to its book value, ठीक है, यानि आपका, जो market valuation है, यानि market जो आपका price चल रहा है, वो divided by आपका जो original value है, उसको divide करके, हम यह एक ratio निकालते हैं, since the market value of the stock is typically higher than the book value, investor look at the ratio to identify investments with a potential, यानि यह ratio को ही देखकर, जो भी investors होते हैं, वो उस stock का कितना potential है, आगे जाके, क्या future है, अकसर यह जो है, यहाँ पर निकाला जाता है, तो यह आपको याद रखना है, कि कैसे exactly आपको पता अब क्योंकि SEBI ने इसके लिए वार्न किया है, तो क्या कुछ वार्निंग्स है और क्या कुछ ऐसे future steps है, वो भी देख लेते हैं, यहाँ पर AMFI का जिक्र हुआ है, यानि Association of Mutual Funds in India का जिक्र यहाँ पर हुआ है, तो SEBI की वार्निंग यहाँ पर following the warnings, जो हमारा AMFI है, उसने ड देखने के लिए कि किसी तरीके की कोई overvaluation तो नहीं हो रही है, and disclose the outcomes from 15th of March as well, और जो भी आप test कराओगे, उसका जो outcome होगा, जो result होगा, जो भी numbers आएंगे, वो भी आपको disclose करने पड़ेंगे, this may have resulted in a churning in a small cap and mid cap portfolios of mutual fund, definitely इसे थोड़ा सा mutual funds, especially small cap और mid cap वाले जो portfolios हैं, उनम had asked the asset manager also to give the investors more information about risk, definitely, Sebi ने basically अपने तरफ से warnings दे दी हैं कि इस तरीके के test आपको कराने हैं, ताकि किसी भी तरीके का overvaluation अगर market में हो रहा है, अगर bubble create हो रहा है, तो उसको time पर ठीक किया जा सके, crash वाली situation आने से पहले, so this is what Sebi has warned about, okay, so ये आपको याद रखना है, I hope आपको पूरा ये topic समझ आ गया होगा, and at the same time आपको जो है reason भी समझ आ गया होगा, अगर कोई doubt आपको फर्दर रहे गया है, तो वो आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं, एक छोटी सी information में आपके साथ share करना चाहती हूँ, ADA 24-7 celebrate कर रहा है, big saving days, यानि हमारा जो normal किसी भी batch में आप enroll करते हो, let's say for example, अगर आप RBI के तैयारी कर रहे हैं, RBI का हमारा 4.0 batch है, वो around around आपको 3400 रुपय का पड़ता है, ठीक है, बट यहाँ पर big saving days में हम आपको bank maha pack plus दे रहे हैं, जिसमें RBI का तो course आएगा ही, RBI हो गया, NABAD हो गया, और बाकी और bank के 17 exams यहाँ पर included है, live recorded sessions, उसमें आपको test series, e-books और मेरा the bigger picture plus जो batch है, वो भी आपको इसी में complimentary सब कुछ मिलता है, at just 3940, in fact, आप जब यह code Y674 use करेंगे, तो इसमें भी आपको 3600 के around आपको यह पूरा batch आपको मिल जाएगा, with 12 months validity, यानि एक साल के लिए आपको यहाँ पर सारे ही courses का access मिल जाएगा, in case अगर आपको future में भी कोई exam देने का मन है, आपके पास course already available होगा, तो बहुत ही wise decision होगा अगर आपने इसमें enroll किया, तो इसमें आप तुरंत enroll कर लीजिए, यह offer आज या कल में ही खतम हो जाएगा, and this is never going to come back, so इसमें आप enroll करके ज़रूर रखे, और मैं आपको बता दू कल यानी 15 तारिक को मैं launch कर रही हूँ, the bigger picture plus का एक नया batch और इसमें एक surprise आप लोगों के लिए यह है, कि P.I.B. की जुतनी भी news है, वो मैं यहाँ पर कल से cover करने वाली हूँ, ठेक है, P.I.B. आज तक हमारे bigger picture plus का part नहीं हुआ करता था, but now it is going to be the major part of the bigger picture plus, so P.I.B. की भी ट अगर आपके कोई और doubts रह गए हूँ, this is my telegram, आप मुझसे यहाँ पर connect कर सकते हैं to ask any further queries if you have, thank you so much, आज के लिए इतना ही, I'll see you all tomorrow, bye-bye.